दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सिखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा कर्ज कितना भी बड़ा क्यों न हो जल्द ही उतर जाएगा अगर आप इन उपायों में से कोई एक उपाय भी करते हैं तो निश्चित तोर पर आप रिणमुक्द हो जाएंगे दोस्तों कर्ज या रून का सरपर होना जिन्दगी को मुश्किल में डाल देता है कर्जमुक्द जीवन ही सबसे खुशाल जीवन होता है कर्ज लेना जितना असान होता है कई बार उसे चुकाना उतना ही मुश्किल हो जाता है कई बार कर्ज लेने के बाद उसे लोटाना भारी पड़ता है और पूरी जिन्दगी कर्ज चुकाते चुकाते खत्म हो जाती है किसी भी व्यक्ति के लिए कर्ज बहुत बड़ी समस्या होती है कर्ज में डुबा हुआ व्यक्ति सदैव चिंता में रहता है कर्ज होने पर उसका पूरा परिवार कश्टों का सामना करता है कर्ज की वजह से मानहानी, पैसों की तंगी और पारिवारी कलह जहलने पड़ते हैं कर्ज में डुबा व्यक्ति अपने और अपने परिवार के लिए मुसिबत बन जाता है कर्ज लेते वक्त ही समस्या के बारे में सोचने की सावधनिया बरतने की आवशक्ता होती है नहीं तो इन मुश्किलों को टालना नामुम्किन सा लगने लगता है हमेशा ध्यान रखें, आप कभी भी मंगलवार या शनिवार के दिन कर्ज ना लें क्यूकि इस दिन लिया कर्ज उतारने में काफी दिक्कतें आ सकती है शनिवार को लिया हुआ कर्ज कभी समाप्थ ही नहीं होता शनिवार की दिन ना तो कर्ज के लिए आविधन करें और ना ही कर्ज के काखजात पर हस्ताक्षर करें चर लगन जैसे मेश, करक, तुला और मकर में कर्ज लेने पर वो शिग्र उतर जाता है लेकिन चर लगन में कर्ज ना दें कर्ज लेते समय, चर लगन में, पांचवे और नौवे स्थान में शुब गरह और आठवे स्थान में कोई भी गरह ना हो वरना कर्ज बढ़ता ही चला जाएगा आठ अंक शनीका माना जाता है तो 8, 17 और 26 तारिक को कर्ज कभी न लें इन तारिकों पर लिया गया कर्ज आपके जीवन को मुश्किल कर देता है कर्ज के आबेदन पर काली स्याही से हस्तक्षर ना करें इसे अशुब मना जाता है ऐसा कर्ज जल्द आपका पीछा नहीं छोड़ता कोशिश कने कि कर्ज अगर लेना ही हो तो सोमवार, बुधवार या शुक्रवार के दिन ही कर्ज लें इन दिनों पर लिया गया कर्ज बहुत जल्दी उतर जाता है इसको चुकाने में कोई बड़ी दिक्कते नहीं आती कर्ज के लिए आबिदन करते समय हस्ताक्षर करते समय हमेशा इश्वर का स्मरण करें इश्वर से कहें हे प्रभू, ये धन भी आपका है और मैं भी आपका हूँ इसे चुकाने में मेरी सहायता करें ऐसे कर्ज से जल्दी छुटकरा मिल जाता है लेकिन कई बार कर्ज में व्यक्ती बुरी तरह फंस्ता चला जाता है कॉर्ट कचेरी के मामलों में उलज जाता है अगर ऐसा कुछ हो जाए तो ऐसे में आप कुछ उपाई कर ले कर्ज से मुक्त होना आसान नहीं लेकिन कठिन भी नहीं है कर्ज कितना भी बड़ा क्यों नहों जरूर उतर जाएगा तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कर्ज मुक्ती के कुछ आसान उपाई कुछ उपाई पान जो की बिड़े में प्रयोग किया जाता है उस पत्ते को लेकर कर सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को शेयर कर दिजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा पान को हिंदु धर्म में लगभग सभी कारियों में शुब माना जाता है सकंद पुराण के अनुसार समुद्र मंथन के समय पहली बार पान के पत्ते का उप्योग किया गया था तभी से ये पत्ता हर शुबकार्य में इस्तमाल होने लगा पुजा पाठ से लेकर किसी भी शुबकार्य में पान के पत्ते को जरूर शामिल किया जाता है जोति शास्त्र और उपायों में भी इसे बेहत प्रभावशाली माना जाता है माना जाता है कि बुध ग्रह का पान से गहरा नाता है ये धन की मुश्किलों को भी दूर करता है अगर आप कर्ज में बुरी तरह डूब चुके हैं लगता है कि निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा हर कोशिश करने के बाद भी कर्ज उतारने में सफलता नहीं मिल रही है तब पान के पत्ते का ये उपाय आपके जीवन की मुश्किलों को दूर कर देगा उपाय करने के लिए एक साबुत यानि जो कटा फटा हुआ ना हो ऐसा साफ सुथरा पत्ता लें पत्ते का डंठल निकाल दें हरे रंग का ताजा पत्ता आपको लेना है उस पर दो लौंग और एक इलाईची रखें अब इस पत्ते को मोड कर पान का बीड़ा बना ले और मंगलवार की शाम के समय स्नानादी करके स्वच्च वस्त्र धारन कर हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उन्हें ये पान का बीड़ा अर्पित कर दें तीन महिने तक लगातार हर मंगलवार को ये प्रयोग करें किसी मंगलवार को अगर आप खुद नहीं जा पाते हैं तो आपके बदले में कोई और भी इसे कर सकता है इस दिन तामसिक पदार्थों का सेवन ना करें सात्विक्ता बनाय रखें जल्द ही कर्द चुकाने के रास्ते बनते नजर आएंगे आसानी से आप रिड़ मुक्त हो जाएंगे याद रखें हनुमान जी की शरण में जो आ गया हनुमान जी उसका बेड़ा पार लगा देते हैं आपकी सारी मुश्किलों को खत्म कर देते हैं अब एक दूसरा उपाई कई बार ऐसी परिस्थितियां आ जाती है कि कर्ज लेने के बाद मुश्किलें बढ़ जाती है आमदनी और किष्टों का मेल नहीं बैठ पाता ना परियाब धन आता है न कारियों में आने वली रुकाउटें कम होती है जब संकट आता है तब कई बार अपने चार साथियों को साथ लेकर आता है नोकरी व्यवसाय में उसी वक्त दिक्कते आनी शुरू हो जाती है पैसे कहीं फंस जाते हैं शुबकारियों में अडचने आती है सगे संबंधी मुँ फेर लेते हैं लगता है कि आप चारों और से घिर चुके हैं तब ऐसे में एक छोटा सा उपाय जरूर करके देखें इस उपाय के लिए भी आपको एक पान का पत्ता लेना है साबुत, ताजा, हरे रंका पान का पत्ता लीजिए डंठल हाटा लीजिए इस पत्ते के चिकने साइड को नीचे कर दें और खुरदरे साइड को उपर कने उस रूखे साइड पर दो लॉंग रखें अब सावधानी से दोनों हाथों में इस पान के पत्ते को उठा कर बहते हुए पानी में प्रवाहित करने हाथ जोड़कर इश्वर से प्रार्थना करें कि जो आपके काम में रुकाउटें आ रही है जो जो आपके जीवन में मुश्किलें आ रही है वो इस पान के पत्ते के साथ बह जाए वो बहता हुआ पानी आपकी तमाम परेशानियों को अपने साथ बहा ले जाएगा जल्द ही परेशानियां दूर हो जाएंगी, कारियों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी, हर संकट से बाहर निकलने का रास्ता सामने दिखने लगेगा बहुत ही कारगर उपाय है, जरूर आजमा कर देखें और एक उपाय जो आप नवरात्री में कर सकते हैं आपके उपर अगर कर्ज बढ़ता जा रहा है, तो आप नवरात्री में जितने दिन हो सकें, रोज पान के पत्ते पर रिम लिखकर मा दुर्गा को अर्पित कर दें नौमी के दिन आप उस पान के पत्तों को अपने तीजोरी में रख दें और एक छोटा सा उपाय बताते हैं, आप खुद या आपके घर का कोई भी सदस्य, कोई महिला सदस्य भी आपके बदले में कर सकती हैं लेकिन महिलाएं हनुमान जी को छोए नहीं रिण मुक्ति के लिए मंगलवार की रात एक विशेश उपाय किया जाता है उपाय वाले दिन नमक ना खाएं, सेंधा नमक खा सकते हैं, इस दिन बिना लहसुन प्याज का खाना खाएं रात में स्नानो परांत ग्यारह बजे से एक बजे के बीच में आपको ये उपाय करना है रात के समय चारों और शांती होती है और आप प्रभु से आसानी से जुड़ पाते हैं घर में हनुमान जी के सामने आप आसन लगा कर बैठ जाएं, दीपक जलाएं हनुमान जी को लाल पुश परपीत कने और फिर ग्यारह बार हनुमान चालिसा का पाठ कने ये प्रयोग नियमीत रूप से आपको कम से कम ग्यारह मंगलवार तक करना है जल्द ही कर्ज से चुड़कारा मिल जाएगा ग्यारह हफ्थों तक हर हफ्थे में एक दिन मंगलवार को आपको ये उपाय करना है और रात को ग्यारह बजे से एक बजे के बीच ही करना है जल्द से जल्द आप करज से मुक्त हो जाएंगे पुरुष मंगलवार की दिन दक्षिन मुखी हनुमान जी को सिंदूर अरपित कने महिलाएं लाल पुष्प अरपित कने घर में तीन बार सुबह शाम शंक जरूर बजाएं और प्रभु से रिण मुक्ति की प्राथना करें आसान सा लेकिन बहुत प्रभावशाली उपाय है ये करज मुक्ति के लिए कुछ और उपाय भी आप कर सकते हैं आप रिण मोचन मंगल स्तोत्र का पाठ कीजिये या कनगधारा स्तोत्र का पाठ नियमित रूप से करेंगे तो भी करजों से राहत मिल जाएगी करज की समस्या आपको परेशान नहीं करेगी उपायों के साथ ही मेहनत, लगन और नियमित्ता करज उतारने में बड़ी काम आती है आप मंगलवार के दिन थोड़ा ही सही पर करज उतारने का प्रयास जरूर करें थोड़ा थोड़ा करके नियमित रूप से अगर आप रिंड़ चुकता करते जाएंगे तो आसानी होगी छोटी रकम ही सही, लेकिन करज चुकता करने के लिए अलग से निकाल कर रख दें या चुकता करें करज जल्द ही उतर जाएगा आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंदाया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा ताकि आने वाला नॉलेज़बल वीडियो आपको सबसे पहले मिलें दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई एंड थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो